क्या हम अगले बार बोले थे, भूल गए। फोटो चमक रहा फ़ोन। तो भाई लोग, हम लोग के पास आ गया है देश का फ़ोन, बोले तो माइक्रोमैक्स नोट इन वन, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। और इसका रिव्यू भी जो है हम लोगों ने बना दिया है चैनल पे। और जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि हम लोग इसका कैमरा टेस्ट भी करेंगे, देख सकते हो भैया किस तरह का एक्स फैक्टर वाला डिज़ाइन है, और देखेंगे कि इसमें एक्स फैक्टर वाला फोटोग्राफी होता है कि नहीं। आप लोगों के लिए हमने यहाँ पे बाहर में शूट करने के लिए आए, देख लीजिए है स्टेडियम, और यहाँ पे हम आपको करके दिखाएंगे वाइड एंगल फोटोग्राफी, फोटोग्राफी जितना तरह का होता है भैया, आपका सारा कन्फ्यूजन इस वीडियो में दूर हो जाएगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और सब्सक्राइब भी कर सकते हो इसी टाइप की वीडियोस के लिए। तो भाई लोग, फोटो और वीडियो दिखाऊं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि माइक्रोमैक्स नोट इन वन जो है इसमें आपको चार वो कैमरा मिलता है, ठीक है ना। चार वो कैमरा देख लीजिए इस तरह से। 48 मेगापिक्सल का एक कैमरा है, एक है 5 मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड के लिए दिया गया है, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ के लिए दिया गया है, और 2 मेगापिक्सल का यहाँ पे माइक्रो दिया गया है, ठीक है ना। अब दो दो मेगापिक्सल से कितना अच्छा फोटो आएगा वो तो आप भी अच्छे जानते हो, लेकिन हम लोग यहाँ पे टेस्ट करेंगे बेस्ट क्वालिटी में 48 मेगापिक्सल, मतलब कि सबसे ज़्यादा हम लोग फोटो लेंगे, वीडियो लेंगे 48 मेगापिक्सल का, मतलब मेन कैमरा, ठीक है। और सामने की तरफ सेल्फी आपको दिया गया, सेल्फी वगैरह के लिए आप लोग देख लीजिए इस टाइप का आपको फोटोज वगैरह मिलेगा।
अब अगर मैंने जितना भी फोटो खींचा फ्रंट कैमरा से, तो ऐसी बात नहीं कि सारा का सारा फोटो जो है एक नंबर मस्त बवाल टाइप आया, कहीं ना कहीं प्रॉब्लम फ्रंट कैमरा में है। और एक चीज मैं आपको बता दूं कि जिस तरह का आपको एक्सपेक्टेशन है 16 मेगापिक्सल का कैमरा का, उस टाइप का तो अभी फिलहाल आपको नहीं मिलने वाला। आगे जाके हो सकता है अपडेट के बाद आपको मिल जाए, लेकिन फिलहाल तो आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि कहीं कहीं पे आपको फोटो कुछ ज्यादा ही ओवर शार्पनिंग टाइप का मिलेगा, मतलब कि शार्पनेस कुछ ज्यादा ही बढ़ाव के दिखाया के मिलेगा आपको यहाँ पे, और उतना अच्छा देखने में नहीं लग रहा। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि फ्रंट कैमरा का फिलहाल अभी अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो पोर्ट्रेट मोड जो है उसका बिल्कुल बेकार टाइप का है, उतना अच्छा तरीके से एज डिटेक्शन नहीं करता है, ठीक है ना मेरे भाई। और कभी कलर ओवर एक्सपोजर वाला भी फोटो आता है। तो इन सब चीजों को, ये जो तीन प्रॉब्लम मैंने बता दिया आपको, इसका मतलब ये नहीं है कि भैया फ्रंट कैमरा खराब है, कैपेसिटी है बंदे के अंदर, बोले तो 16 मेगापिक्सल के अंदर, लेकिन सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन उतना अच्छा नहीं है। तो प्लीज फीडबैक पे फीडबैक पेल दो जाके एकदम फटाफट से माइक्रोमैक्स के साइड में, ताकि उनको ये पता चले कि भैया यहाँ पे फ्रंट कैमरा में बहुत ही ज्यादा रिक्वायरमेंट है ऑप्टिमाइजेशन की, ताकि फोटो अच्छा से खींच पाए 16 मेगापिक्सल का, है ना, तब ना काम चली भाई, ऐसे कैसे काम चली।
तो गाइस माइक्रोमैक्स नोट इन वन से अगर आप बैक साइड से रिकॉर्डिंग करते हैं तो 720p में आप कर सकते हो और 1080p में रिकॉर्डिंग कर सकते हो। और ऑडियो भी जो है अभी रिकॉर्डिंग हो रही है माइक्रोमैक्स नोट इन वन से ही। और देख लो भैया किस टाइप का क्वालिटी आ रहा है, कमेंट में ज़रूर बताइए। और आप लोग मेन जज है, क्योंकि आप ही लोग ना बताइएगा भैया कैमरा किस टाइप का है। अभी देखिए सामने की मे, सामने से मेरी तरफ रोशनी पड़ रहा है, धूप का रोशनी, और इधर इधर घूमते हैं तो किस टाइप का एक्सपोजर वगैरह कंट्रोल करता है, आप लोग देख लीजिए और हमको खुद जो है कमेंट में बताइएगा। काहे कि आप लोग जज हैं, हम नहीं हैं। हम क्या बताते हैं वो बताते हैं, वो तो अलग राय है, अलग मसला है, ठीक है ना। लेकिन आप लोग क्या जानते हैं फुटेज देख के वो जरूर बताइए। और गाइस अगर आप फ्रंट कैमरा से रिकॉर्डिंग करते हो तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही क्वालिटी दिया गया है, सेवन ट्वेंटी पी क्वालिटी दिया गया है, और जो कि क्वालिटी उसका आप लोग देख लीजिए। पीछे रोशनी है, जानबूझ के मैं इस एरिया में आया हूँ ताकि आपको अच्छे से अंदाज़ा हो जाए। एक्सपोजर वगैरह की अगर बात करें तो देख लीजिए ठीक है ठाक कंट्रोल कर रहा, बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपोज तो नहीं कर रहा है। अब देखिए इधर भी जो लाइटिंग पड़ रहा है वो काफ़ी अच्छा से यहाँ पे रिकॉर्डिंग वगैरह इसमें जहाँ तक मुझे देखने में लग रहा है, जहाँ तक मैं फुटेज को देख पा रहा हूँ, मुझे तो बिल्कुल सही टाइप का लग रहा है। आपको क्या लगता है वो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। और ऑडियो भी जो है अभी फ्रंट कैमरा ही से हम कर रहे हैं।
वाइड एंगल का भी आप लोगों ने फोटो देख लिया। अब एक चीज मैं आपको बता दूं कि वाइड एंगल को अगर आप जरा से भी जूम करते हो तो फोटो पूरा का पूरा फट जाएगा, डिटेलिंग के नाम पे कद्दू नहीं मिलने वाला। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं कि जितना एरिया कवरेज करना चाहिए एक वाइड एंगल को उतना तो कर रहा है और देखने में भी अच्छा लग रहा है। लेकिन एक चीज मैं आपको बता दूं कि भैया एक चीज आप जरूर से दिमाग में रखिए कि पांच मेगापिक्सल से आप कितना एक्सपेक्टेशन करते हैं ये तो आपके ऊपर है। मेरे हिसाब से तो दैट्स ओके, दैट्स फाइन. पांच मेगापिक्सल का जो कैमरा दिया गया है ठीक ठाक काम कर रहा है। तो भाई लोग अगर आप यहां तक आ गए हो मेरे भाई तो पीछे एक लाल कलर का बैकग्राउंड है और नीचे एक लाल कलर का बटन है, उसे भी दाब के सब्सक्राइब कर लो। फिलहाल अगर आप 48 मेगापिक्सल से यहाँ पे फोटोज वगैरह खींचते हो तो कुछ इस टाइप का फोटोज वगैरह आएगा। जैसे कि आप ये वाला फोटो देख सकते हो मेरे भाई कि यहाँ पे ये मैंने खींचा है पीछे वाले कैमरा से, और आप देख सकते हो डिटेलिंग के बारे में अगर बात करें, जूम करते हैं तो पत्ते की तरफ आप देखिए डिटेलिंग ठीक ठाक है। डिटेलिंग बहुत सुपर तो नहीं बोलूंगा लेकिन ओवरऑल ठीक ठाक है। लेकिन इस फोटो में थोड़ा सा दिक्कत ये है कि यहाँ पे फोटो थोड़ा पीलापन आया है। अब कभी कलर ई वाला खेला होता है, फोटो कभी कलर पीलापन आता है, तो इस चीज को micromax फटाफट से थोड़ा सा ठीक कर लीजिए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब ये वाला भी फोटो देख सकते हो, ये फोटो ठीक है, बहुत ज्यादा तो डिटेलिंग्स में नहीं मिलेगा लेकिन आपका काम चल जाएगा। मोबाइल वगैरह में देखिएगा तो उतना पता नहीं चलेगा, लेकिन कंप्यूटर में जूम कीजिएगा तो डिटेल पूरा फटेगा। लेकिन ये फोटो देखो मेरे भाई, कोई बोल ही नहीं सकता कि हम micromax के मतलब इन नोट वन से लिए, पीछे वाला कैमरा से लिए, फोर्टी एट मेगापिक्सल से यहाँ पे लिए, नॉर्मल कुछ नहीं, खाली यहाँ पे लाइटिंग अच्छा आ रहा था, मतलब दिन में लिए थे, डे लाइट में लिए थे, इसलिए ये फोटो देखो। अगर हम इसको जूम करेंगे मेरे भाई तो देखो क्या ही मस्त आया है फोटो, एकदम देखो काटा देख रहा है, एकदम घुप जाएगा भयानक टाइप। यही कटवा फेंक के लाइक भी कर दो वीडियो को, ठीक है ना। आप देखो कितना बेहतरीन टाइप का है। लेकिन आप एक चीज इसमें भी नोटिस कीजिए कि यहाँ पे थोड़ा सा पीलापन इस फोटो में भी आया है, तो मेरे भाई येलो टिंट जो आ रहा फोटो में उस चीज को प्लीज थोड़ा सा ठीक कर दिए ताकि जो है कस्टमर लोग और भी मजा ले पाए फोटोज वगैरह का। अब देखो ये फोटो मैंने लिया था माइक्रो शॉट में लिया था। अब एक चीज मैं बता दूं, अगर आप माइक्रो शॉट लो लाइट में लेते हो तो फोटो बिल्कुल भी बेकार आएगा, लेकिन दो मेगापिक्सल से मुझे जरा भी एक्सपेक्टेशन नहीं था कि लाइटिंग में भी इतना अच्छा रिजल्ट यहाँ पे मिलेगा। अब जो मैं देख रहा हूं वो मैं बस आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूं। तो काफी अच्छा यहाँ पे माइक्रो शॉट भी आप ले सकते हो। थोड़ा सा अगर आप ज्यादा जूम करोगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे नॉइजी पिक्चर आपको दिखेगा, लेकिन ओवरऑल दो मेगापिक्सल है मेरे भाई, दो रुपए का तो चाय नहीं मिलता, तो आपको यहाँ पे मेगापिक्सल कितना अच्छा मिलेगा वो तो आप ही जान रहे हो। अब ये फोटो मैंने लिया था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे डिटेलिंग का बहुत बड़ा खेला है, बहुत बड़ा रोल है। डिटेलिंग उतना अच्छा नहीं आता है, फोटो बहुत बार मैंने देखा कि स्मजिस टाइप का हो जाता है, धुंधला टाइप का हो जाता है। अब देखो ये फोटो को अगर मैं जूम करता हूं
तो ज्यादा दूरी से नहीं लिया गया है, लेकिन आप देख सकते हो इस फोटो में साफ-साफ कि पूरा का पूरा फोटो जो है भैया बढ़िया नहीं लग रहा है। तो ये मतलब इस चीज को अगर सुधार दिया जाए, थोड़ा सा ऑप्टिमाइजेशन को सुधार दिया जाए तो ज्यादा बेहतर होगा। वैसे आप लोग मुझे जरूर बताइए कि मैं जी कैम को भी लेके जो इस फोन में इंस्टॉल करके आप लोगों के लिए कैमरा टेस्ट बनाऊं कि नहीं बनाऊं, बोले तो कंपेरिजन कर दूं कि नहीं, क्योंकि उसमें हो सकता है कि थोड़ा बेटर हमेशा आता है। अब वो ये फोटो जो मैंने लिया था portrait में लिया था मेरे भाई, और ये portrait में देख लो भाई, अगर मैं जूम करूंगा तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे थोड़ा सा खेला क्या पूरा का पूरा खेला हो जा रहा है। डिटेलिंग चलो मान के चलते ठीक ठाक है, बहुत बेहतरीन नहीं है लेकिन ओके है। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो जो एज डिटेक्शन है वो कद्दू भी नहीं है, मतलब पूरा का पूरा एज डिटेक्शन, कान वान पूरा मेरा देखिए पूरा धुंधला कर दिया, बाल वगैरह, और मतलब क्या ही बोलो, मतलब अच्छे से जो है वो एज डिटेक्शन नहीं किया। बैकग्राउंड वगैरह भी पूरा एकदम साफ दिख रहा है। यहाँ पे ग्राउंड वगैरह आप देख सकते हो जो है यहाँ पे ब्लर किया और इस साइड का ब्लर नहीं किया। मतलब यहाँ पे एज डिटेक्शन में portrait मोड में खास करके micromax को बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा मेरे हिसाब से। बाकी आपको क्या लगता है वो मुझे कमेंट में बताना जरूर मत, मत भूलिए, मतलब जरूर बताइए मेरे भाई। अब ये फोटो मैंने लिया था, नॉर्मल लिया था, देख लो भैया इसमें भी फोटो काफी अच्छा है, लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ओवर शार्पनिंग टाइप का फोटो आता है, देख लो मेरे भाई आपके सामने रिजल्ट है, कुछ ज्यादा ही ओवर शार्पनिंग टाइप का फोटो है, थोड़ा सा यहाँ पर सुधरना चाहिए था इतना, ऐसा फोटो को देख ले तो मेरा रिश्ता नहीं है भाई, गजब टाइप का लग रहा है। फिलहाल ये फोटो जो मैंने लिया था फोर एक्स जूम लिया था, जी हाँ micromax नोट इन वन से आप फोर एक्स जूम तक कर सकते हो, और ये नॉर्मल था और ये आपका फोर एक्स जूम, मतलब ठीक ठाक का जूम भी आप कर सकते हो। और जैसे कि बताया थे कभी कलर यहाँ पे एक्सपोजर का भी दिक्कत होता है, तो ये वाला फोटो भी देख सकते हो आप, यहाँ पे एक्सपोजर जो है यहाँ पे खेला हो गया है। फिलहाल मैं आप लोगों के साथ एक चीज यहाँ पे शेयर करना चाहता हूं, प्लीज वीडियो में बने रहें। अगर आपको slow motion का शौक है मेरे भाई तो slow motion भी इसमें दिया गया है, सैंपल हुआ देख लीजिए, उसके बाद कमेंट में जरूर बताइएगा कैसा लगा, ठीक है। I know बहुत ज्यादा तो बेहतरीन slow motion आपको नहीं मिलेगा, लेकिन मेरे भाई आपका काम जरूर चल जाएगा। अगर आपको slow motion वगैरह लेना है तो एटलीस्ट वहां पे ऑप्शन दिया गया, आप ले सकते हो। तो कोई भी फोन लीजिए, लेकिन फोन लेने से पहले आपको ये जरूर देखना है कि आपका यूज क्या है। आप क्या कैमरा के लिए ले रहे हो, डिस्प्ले के लिए ले रहे हो, बैटरी के लिए ले रहे हो, डिजाइन के लिए ले रहे हो, किस चीज के लिए ले रहे हो, ये चीज जरूर देखना। अगर आप यहाँ पे 48 मेगापिक्सल देख के ग्यारह हजार रुपये देख के यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ कैमरा बहुत अच्छा मिलेगा आपको ये सोच के ले रहे हो मेरे भाई, तो कहीं ना कहीं आपको दिक्कत हो सकता है, क्योंकि अभी फिलहाल इसमें उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है कैमरा को लेके। जो मेरा जो मतलब ओपिनियन है वो मैं आप लोगों के सामने रख दे रहा हूं। हो सकता है कि micromax का नोट 2 सीरीज आए तो उसमें आपको बेहतरीन कैमरा मिले, हो सकता है कि micromax और भयानक टाइप का अपडेट दे कि इस कैमरा को ठीक कर दे, लेकिन टिल now till अभी बहुत सारे प्रॉब्लम्स तो अभी इसमें हैं जो कि रिजॉल्व हो सकता है, इट मे बी पॉसिबल, कुछ भी हो सकता है। तो मैं आपको यहाँ पे सिर्फ ये कहना चाहता हूँ, देखो micromax एक, एक ऐसा लौंडा है
जो पहले बहुत बड़ा बड़ा खेला करता था, ठीक है ना मेरे भाई, अच्छा अच्छा मोबाइल लाता था, वो कैसा लाता था नहीं लाता था उस पर हम बाद में बात कर लेंगे, अभी उस पर बहुत सारी वीडियोस बनी, उस पर हमको चर्चा नहीं करना। फिलहाल मैं एक चीज जरूर बताऊंगा, मतलब इसको अभी टाइम हो गया, ये मार्केट में अभी आया है, नया नया आया है, तो इसका नया बहाली हुआ है। और मुझे ऐसा लगता है कि micromax को यहाँ पे अपने सॉफ्टवेयर पे, खास करके सॉफ्टवेयर पे बहुत ज्यादा काम करना पड़ेगा। और यहाँ पे कैमरा का भैया यहाँ पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम मुझे दिख रहा है फिलहाल, क्योंकि 48 मेगापिक्सल दिया तो है और वो कैपेबल भी है, लेकिन उतना अच्छा फोटोज अभी नहीं निकाल पा रहा। हो सकता है कि आगे जाके जैसे ही आप लोग फीडबैक दोगे, मैं फीडबैक दूंगा, तो यहाँ पे उस चीज को सुधारा जाएगा अपडेट के थ्रू। जैसे कि ओवर शार्पनर फोटो आ रहा है, portrait मोड उतना अच्छा नहीं है, ओवर एक्सपोज हो जा रहा है, पीला फोटो आ रहा है, और भी बहुत सारी चीजें, छोटी छोटी चीजें हो रही हैं। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो regarding this Micromax Note in one, मेरे भाई इन नोट वन कुछ भी बोल लीजिए, तो भैया नीचे कमेंट में जरूर मुझसे पूछिए, कोई भी तरह का दिक्कत नहीं, मैं आपका हेल्प करूंगा। और अगर आपने रिव्यू वीडियो नहीं देखी है micromax का, तो मैंने वो भी बनाया, उसमें भी बहुत सारे कंफ्यूजन दूर किया है। उस वीडियो को अभी आप जो है जाके चेकआउट कर सकते हो। अच्छा लगा है तो लाइक कर सकते हो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको इस टाइप की वीडियोस पसंद है तो।
पीछे बढ़ते रहना, ठीक है। और देखो मेरा जो है ना ऊपर का जो है कैमरा, देखो ऊपर का जो सटना नहीं चाहिए, थोड़ा इतना गैपिंग रहना चाहिए हमेशा, ठीक है।
ठीक है।
बाकी इतना आएगा तो कोई दिक्कत नहीं, ठीक है।
हाँ ठीक है।
हल्का हल्का पीछे भी जाना तुमको, वही तो तुमको हम बोले कि तुम्हारा फोन आ गया है।
फ़ोन का आवाज़ आएगा रुकिए।